कल देगा सर पैसा।
कितना बजे कल पैसा देंगे?
कितना बजे? बारह बजे देगा।
कितना रुपया देंगे?
सर आएगा हम पूछेगा सर तभी ना।
रुपया तो कर बात करके देगा, कर बोल रहा है, इतना बोल रहा है ना कि देगा जो बाकी है सो।
जी जी। कल कितना बजे देंगे?
बारह बजे दे देगा।
हम लोग आएंगे या सर को भी आना पड़ेगा?
आप ही आना सर, दे देगा।
सर नहीं आएंगे ना?
और किसी तरह का लड़ाई झंझट अगर हुआ तो समझ लो पूरा परिवार जाएगा।
नहीं सर, आप ही कोई नहीं होगा सर।
पहले बता देते हैं, यहाँ जितने भी लोग सुन लो, पैसा भी लेना है या किसी का जो है पैसा देना भी नहीं है। हाँ?
जय हिंद, जय भारत। एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल लोन HELP INDIA में। और आपने जैसा स्टार्टिंग में एक छोटा सा वीडियो देखा, और आज के इस वीडियो का टॉपिक है क्या लोन ना दे पाने पर आपके ऊपर एफआईआर थाने में दर्ज कराई जा सकती है या नहीं। एक छोटा सा क्लिप मैंने दिखाया वीडियो में, जहां पे कि कुछ पुलिस वाले रिकवरी करने के लिए कुछ लोगों को परेशान कर रहे हैं, और ऐसा क्यों है और ये क्लिप क्यों आखिर कंपनी के एजेंट्स लोगों को भेज रहे हैं डराने के लिए, सारी बातें करेंगे आज के इस वीडियो में। तो वीडियो पे अगर नए आए हैं, चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके और वीडियो को लाइक कर लीजिए। अब हम लोग यहाँ पे स्टार्टिंग से बात करते हैं कि सबसे पहले कंपनी का ये क्या फंडा नया आया है जिसमें कि ये लोगों को बता रहे हैं कि हम आपके ऊपर 420 आईपीसी सेक्शन 318 बीएनएस 16 316 बीएनएस लगाएंगे, ये करेंगे वो करेंगे। आखिर क्या मामला है? लोन की रिकवरी में काफ़ी सारे चेंजेस हर दिन अपडेट्स देखने के लिए मिलते हैं, क्योंकि जो टारगेट होता है वो पूरा करना होता है। तो रिकवरी वालों की तरफ से एक और नया यहाँ पे एक वीडियो जो है शेयर किया जा सकता है आपके पास, या एक मैसेज आपको आ सकता है कि हम आपके खिलाफ अब कार्रवाई करेंगे, लोकल थाने में एफआईआर को दर्ज करवा देंगे और पुलिस वाले आकर आपको घर से उठा के ले जाएंगे। तो इस मामले की हकीकत क्या है, सच्चाई क्या है, वो मैं आपको साफ-साफ बता देता हूं कि अगर आपने भी लोन को डिफ़ॉल्ट कर दिया है मल्टीपल loans होने की वजह से, यानी कि एक से ज़्यादा लोन अगर आपके ऊपर हो गए जिस वजह से आपने लोन को डिफ़ॉल्ट कर दिया, आपकी इनकम का सोर्स पूरी तरीके से बंद या ख़त्म हो गया, और यहाँ पे लोगों ने, काफ़ी लोगों ने अब डरना बंद कर दिया है। और जैसे ही लोगों ने डरना बंद कर देते हैं वैसे ही नई एक्टिविटी करते हैं रिकवरी वाले डराने के लिए। तो ये असल ज़िंदगी में क्या ऐसा होना पॉसिबल है? तो असल ज़िंदगी में आपने किसी भी बैंक या एनबीएफसी से चार सौ बीसी नहीं की है तो आपके ऊपर चीटिंग वगैरह का केस या एफआईआर दर्ज नहीं हो सकता। अगर आपने अपनी सही सही इन्फॉर्मेशन दे के लोन लिया है तो यहाँ पे बिल्कुल भी चांसेस नहीं है कि आपके ऊपर कोई भी बैंक या कंपनी 420 का केस कर सके। फिर ये डराने के लिए आखिर क्यों ऐसा कर रहे हैं? तो ताकि ये अपना जो टारगेट है वो जल्द से जल्द पूरा कर सके, इस वजह से आप लोगों को ये मैसेजेस वगैरह देखने के लिए मिल जाते होंगे।
अब आपको आगे क्या करना है, तो मैं काफ़ी समय से आप लोगों को गाइड करता हूँ कि आपको कभी भी किसी भी चीज़ से अगर आपको दिक्कत आती है, समस्या आती है, तो आप हमें व्हाट्सएप पे भी एक बार मैसेज कर सकते हैं। और साथ-साथ में इस तरीके के जो मैसेजेस हैं जिसमें कि आपको बताया जाता है कि हम आपके ऊपर एफआईआर करके कार्रवाई करने वाले हैं या हम आपको जेल में बंद कर देंगे, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो सकता। अब मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ। मान लेते हैं एक व्यक्ति ने बैंक से 10 लाख रुपए लिया। अब बैंक उसको अगर जेल में डाल देगी कल होकर, फिर वो वापस पैसा करे कैसे करेगा? जेल से कोई पैसा वापस कर नहीं सकता। तो यहाँ पे कोई प्रावधान नहीं है कि आपको डायरेक्टली जेल में डाल दिया जाएगा और आपको जेल में बंद होना पड़ेगा। काफ़ी लोग इस चीज़ से काफ़ी घबराते भी हैं और साथ-साथ में डरते भी हैं। तो लोन को डिफ़ॉल्ट करना एक सिविल क्राइम हो सकता है, यानी इस पे अगर केस लगता भी है तो सेक्शन 25, सेक्शन 138 जो आपको सिविल कोर्ट में जाकर बेल लेकर आनी पड़ती है, जो कि 2-3 दिन का या एक दिन का काम है महज। ठीक है, वो भी कब होता है उस पर भी मैंने काफ़ी वीडियोस ऑलरेडी बना रखी है। जब आप लोन बिल्कुल भी क्लियर नहीं करते, छोड़ देते हैं, लाख रुपए को 3 लाख होने देते हैं, तो उसके बाद बैंक वगैरह डाल देती है ऐसा कुछ। इसी के साथ ये वीडियो को मैं यहाँ पे ही एंड करना चाहूँगा और नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन वाली वीडियोस के साथ आपके साथ बहुत जल्द जुड़ना चाहूँगा। तो आप लोगों से ये अपील रहेगी कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके और साथ-साथ में वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए चलता हूँ आज के इस वीडियो में और मिलूँगा आप लोगों से अगले वीडियो में बहुत ही जल्द। जय हिंद, जय भारत।